जय हिंद दोस्तों, देखिए अभी आप लोगों के लिए दोस्तों तीन ऐसी सबसे जबरदस्त Vacancy निकल के आ गई है जिसके लिए आपको फॉर्म जरूर से जरूर भरना चाहिए और इन तीनों में से किसी एक में पक्का सिलेक्शन दोस्तों लेकर के दिखाइए, ठीक है। ये तीनों Vacancy जो हम अभी आपको बोर्ड में बताने वाले हैं, ये तीनों Vacancy सबसे अलग है, सबसे यूनिक है और काफी बढ़िया Vacancy दोस्तों, सेंट्रल गवर्नमेंट का जॉब है। दो Vacancy का तो नोटिफिकेशन जारी हो गया है, एक Vacancy आपको बहुत जल्द देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो आप इन तीनों के लिए फॉर्म भरिएगा और तीनों में से किसी एक में अपने आप को फंसा दीजिए, ठीक है, और पक्का सिलेक्शन लेकर के दिखाइए, तैयारी कीजिए और मेहनत करके इस बार दोस्तों पक्का नौकरी ले लीजिए। अप्रैल मई जून तक सबका ज्वाइनिंग इस पे लगभग कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तो ये तीनों कौन कौन सा Vacancy ए टू जेड हम आपको यहाँ पर वीडियो में बताएंगे, तो वीडियो को अंत तक देखिएगा तभी आप लोगों को सारा चीज समझ में आएगा, नहीं तो कुछ भी समझ में नहीं आएगा। तो वीडियो पर लास्ट तक रहिएगा। चैनल पर यदि नए आए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, आपका हमारे चैनल में स्वागत है। यहाँ पर दोस्तों डेली जॉब्स का अपडेट जो भी Vacancy का आता है सारा हम वीडियो बना देते हैं, राज्य का भी और सेंट्रल गवर्नमेंट का भी, सबका अपडेट आपको यहाँ पर मिल जाएगा, तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, ठीक है। देखिए दोस्तों हमारी लिस्ट पर जो एक नंबर की Vacancy है जो कि अभी आप लोग अप्लाई कर सकते हैं और पक्का सिलेक्शन ले सकते हैं, वो है दोस्तों भारतीय नौसेना, जिसको बोलते हैं इंडियन नेवी, ठीक है। ये मर्चेंट नेवी नहीं है। दूसरी बात, ये अग्निवीर योजना के अंतर्गत नहीं है, ये परमानेंट नौकरी है। मर्चेंट नेवी नहीं है, अग्निपथ योजना नहीं है, ये इंडियन नेवी का दोस्तों परमानेंट Vacancy है। टोटल सीट निकला है दोस्तों 910, 910 टोटल पोस्ट इस पे निकल के आया है। अब बात करेंगे एज, सबसे पहले ये जान लीजिए कि 910 कौन कौन सा पोस्ट है। तो इस पे वेरियस पोस्ट के लिए Vacancy निकला है। इस पे दोस्तों सबसे पहला पोस्ट है चार्जमैन, दूसरा है ट्रेड्समैन मैट का Vacancy है जो कि काफी बढ़िया Vacancy है, इसके बाद ड्रॉट्समैन का Vacancy है और भी कई तरह का Vacancy है। लेकिन इस पे जो ट्रेड्समैन मैट है, चार्जमैन है, ये काफी बढ़िया Vacancy है दोस्तों। इस पे बात करेंगे एज लिमिट का, तो कम से कम आपका 18 इयर्स तो होना चाहिए फॉर्म को भरने के लिए, ठीक है। अधिक से अधिक दोस्तों 25 साल किसी पोस्ट में, किसी पोस्ट में 27 साल मांगा है, ठीक है। ये हम बता रहे हैं जनरल वाले विद्यार्थी का, जो जो जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं। जो जो विद्यार्थी ओबीसी हैं उनको 3 साल एक्स्ट्रा छूट मिलेगा, जो जो विद्यार्थी एससी एसटी हैं उनको 5 साल का अधिकतम छूट यहां पर देखने को मिल जाएगा, ठीक है। अब बात करेंगे अप्लाई करने में दोस्तों कितना पैसा लग रहा है, तो ध्यान दीजिए 295, दो सौ पंचानवे रुपया देना पड़ेगा जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस को। बाकी यदि आप एससी हैं, एसटी हैं, महिला हैं तो आपका दोस्तों इस पे पेमेंट करने की जरूरत नहीं है, इनका जीरो पेमेंट में फॉर्म फिलअप हो रहा है, ठीक है। अब बात करेंगे अप्लाई डेट, तो देखिए दोस्तों 18 दिसंबर से ऑनलाइन चालू हो रहा है, 18 12 23 से लेकर के इसका ऑनलाइन चलेगा दोस्तों 31 दिसंबर 2023 तक।
इकतीस बारह तेईस तक अप्लाई कर सकते हैं। तो कितना टाइम आपको दिया फॉर्म भरने के लिए? इधर दो और ग्यारह, लगभग तेरह से चौदह दिन आपको फॉर्म भरने का टाइम दे रहा है। तो एकदम फटाफट जैसे ही ऑनलाइन चालू होगा भर दीजिएगा। लास्ट डेट का इंतजार मत कीजिएगा क्योंकि बहुत ज्यादा मारामारी है, सर्वर स्लो हो जाएगा तो आपको दिक्कत यहाँ पर हो सकता है। अब बात करेंगे दोस्तों इस पे योग्यता क्या होना चाहिए। तो देखिए दोस्तों इस पे जो सबसे बढ़िया पोस्ट है वो बढ़िया तो ऐसे सब है, लेकिन कुछ कुछ पोस्ट में अलग अलग योग्यता मांगा है जो कि सबके पास नहीं है। इस पे जो पहला पोस्ट है चार्ज मैन, इस पे मांगा है आपका डिग्री, ठीक है। जो चार्ज मैन का Vacancy है इस पे आपका ग्रेजुएशन होना चाहिए। इसके साथ साथ दोस्तों जो ट्रेड्समैन मेट का Vacancy है उस पे मांगा है टेंथ पास, टेंथ में साथ साथ आपका आईटीआई मांगा है। ट्रेड्समैन का Vacancy है तो आईटीआई तो जरूर मांगेगा, ठीक है। तो यदि आपका दसवीं के साथ साथ आईटीआई है तो आप भर सकते हो आसानी से, पक्का सिलेक्शन ले सकते हो इंडियन नेवी में। इसका डिटेल नोटिफिकेशन देख लीजिएगा। इस पर हालांकि बहुत जल्द हम एक स्पेशल वीडियो बनाने वाले हैं सिलेबस वगैरह सारा चीज को लेकर के। इसका सिलेक्शन प्रोसेस दोस्तों केवल एक एग्जाम आपको देना है, इस पर आपको नौकरी मिल जाएगा। वही जीके रीजनिंग मैथ पच्चीस पच्चीस करके रहेगा। और दोस्तों इस पर आपको टाइम मिलेगा नब्बे मिनट, एक सौ क्वेश्चन का एग्जाम होगा, ठीक है। तो काफी बढ़िया सिलेबस है, नॉर्मल सा है, भरिए। देखिए दोस्तों अब आप कहोगे कि सर नॉर्मल क्यों बोल रहे हैं, तो सब Vacancy का सिलेबस अपने आप में अलग है, ठीक है। किसी को तो आसान समझ के तैयारी करना पड़ेगा ना, नहीं तो ऐसे सोचोगे कि सब हार्ड है तब तो आपको सब हार्ड लगेगा, फिर निकालोगे क्या, ठीक है। भीड़ से निकलने का हुनर सीखिए, किसी भी तरह से, किसी भी फील्ड में हो, भीड़ से निकलने का कुछ अपने अंदर एक यूनिक चीज लाइए। जैसे पांच सब्जेक्ट है, चार सब्जेक्ट है, तो कोई एक सब्जेक्ट आपको उठा देगा या तो कोई एक सब्जेक्ट आपको डुबा देगा। तो अपने आप को इस तरह से मेंटेन करके रखिए कि हर सब्जेक्ट में आपका अच्छा से अच्छा स्कोर आए, ठीक है। चलिए अब बात कर लेते हैं दूसरा नंबर Vacancy, ये कौन सा है दोस्तों। तो देखिए ये Vacancy निकल के आ गया है D A E। D A E का मतलब क्या होता है पता है? इसका मतलब होता है डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी, ठीक है। डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी यानी परमाणु ऊर्जा विभाग, जो ये विभाग का नाम है परमाणु ऊर्जा, ठीक है। यानी हमारे देश का जो भी परमाणु शक्ति है उस डिपार्टमेंट में आपको काम करना पड़ेगा। इस पे दोस्तों सीट का जो नाम है, जो पोस्ट का नाम है, वो निकला स्टोर कीपर का। एक तो ये पद हो गया। दूसरा जो पद है दोस्तों जेपीए, जूनियर परचेस असिस्टेंट, इसका दोस्तों सीट निकला है। हालांकि टोटल सीट बहुत कम है, लेकिन आप भरिएगा जरूर। टोटल 62 Vacancy है, मात्र बासठ Vacancy है। और कम सोच करके बहुत सारे विद्यार्थी फॉर्म को नहीं भरेंगे कि इतना कम Vacancy है, मेरा होगा कि नहीं होगा। तो आपका ही होगा, यदि आप दिमाग लगा दोगे तो आपका ही होगा। इस पे देखिए जनरल का 25 Vacancy है, ईडब्ल्यूएस का 5 Vacancy है, ओबीसी का 6 सीट है, एसटी का 6 Vacancy है, टोटल बासठ Vacancy हो गया, ठीक है। एज लिमिट 18 से 27 साल आपका होना चाहिए, 18 से 27 इयर्स, ये जनरल का हो गया।
ओबीसी को तीन साल छूट मिल जाएगा, एससी एसटी को पाँच साल का एक्स्ट्रा उम्र में छूट मिल जाएगा, ठीक है। अब अप्लाई करने में मात्र इस पैसा मांग रहा है दोस्तों दो सौ रुपया जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस से, बाकी से दोस्तों इस पे कोई पेमेंट नहीं मांगेगा, ठीक है। बाकी से एससी एसटी और महिलाओं से इस पे पैसा नहीं मांगेगा, ठीक है। तो यह है इसका ऑनलाइन फी। अप्लाई डेट देख लेते हैं तो देखिए 10 दिसंबर से ऑनलाइन चालू हो रहा है, 10 12 23 से लेकर के चलेगा इसका ऑनलाइन दोस्तों लास्ट 23 तक, यानी 31 बारह तेईस तक, यानी 31 दिसंबर 2023 तक आप फॉर्म को भर पाइएगा। काफी बढ़िया Vacancy है। योग्यता की बात करेंगे दोस्तों, इस पे क्या योग्यता होना चाहिए, तो देखिए आपका बीएससी यानी बैचलर ऑफ साइंस, साथ में साथ आपने यदि बीकॉम भी किया है तो फॉर्म को भर सकते हैं। इस पे आपका 60% मार्क्स होना जरूरी है। इसके अलावा दोस्तों यदि आपने डिप्लोमा कर रखा है तो भी आप इसके लिए एलिजिबल हैं, फॉर्म को भर सकते हैं। इसके लिए आप स्पेशल इसका वीडियो जरूर देखिएगा, हम बहुत जल्द इस पर भी स्पेशल वीडियो आप लोगों को बना करके दे देंगे। इसका नोटिफिकेशन डाउनलोड कर लीजिएगा, टेलीग्राम में डाल देंगे, डिटेल से पढ़ लीजिएगा कि आपकी क्वालिफिकेशन के लायक पोस्ट है कि नहीं है। समझ में आ गया। मेनली इस पे जान लीजिए कि बीएससी और बीकॉम जरूरी है, 60% नंबर भी होना जरूरी है, ठीक है। योग्यता तो हमने आपको बता दिया, बीएससी या बीकॉम 60% नंबर चाहिए। समझ में आ गया। चलिए अब बात करते हैं दोस्तों Vacancy नंबर तीन। ये Vacancy कहां से निकल कर आ रहा है, तो देखिए दोस्तों ये Vacancy निकल कर आ रहा है इंडियन रेलवे में, ठीक है, यानी भारतीय रेलवे में दोस्तों बम्पर पदों पर Vacancy निकल कर आ रहा है एएलपी और टेक्नीशियन का। आपने हाल फिलहाल में देखा कि एएलपी टेक्नीशियन के क्वालिफिकेशन को लेकर के थोड़ी बहुत यहां पर चेंजिंग की जा रही है, नोटिस भी ऑफिशियल वेबसाइट पर आ चुका है, मतलब इसकी तैयारी चल रही है। एएलपी टेक्नीशियन का Vacancy बहुत जल्द निकल के आने वाला है, सरकार इसको निकाल रही है, ठीक है। पहला Vacancy यही आएगा एएलपी टेक्नीशियन। इसमें सीट जो है दोस्तों वो निकल के आ रहा है बयालीस हजार लगभग, अप्रॉक्स 42,000 प्लस ही आपका Vacancy निकल के आएगा। और आपने यूट्यूब पर भी वीडियो देखा होगा, बहुत सारा वीडियो, तो उस पर बताया जा रहा है कि बयालीस हजार प्लस Vacancy आएगा। और नोटिस भी दोस्तों आया है, क्वालिफिकेशन में कुछ कुछ चेंजिंग किया जा रहा है, ठीक है। तो इससे बढ़िया Vacancy आपके लिए कुछ भी नहीं हो सकता। तो यदि आप किसी भी Vacancy की तैयारी कर रहे हो ना, तो इसको भी दिमाग में रखना कि ये आ रहा है, मुझे भरना है, तैयारी करना है और इसको पक्का लेना है, ठीक है। देखिए एज इस पे कितना मांगता है दोस्तों, 18 साल तो मांगेगा ही मांगेगा, अधिक से अधिक 30 साल। जनरल वाले ओबीसी को तीन साल छूट देगा, एससी एसटी को पांच साल का एज में छूट देगा। और हाँ, Vacancy बहुत देर बाद आ रहा है, बहुत पहले Vacancy आया था, अब Vacancy आ रहा है तो हो सकता है आपको एक्स्ट्रा भी उम्र में छूट देखने को मिले, ठीक है। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं कि यदि आपका उम्र क्रॉस हो गया है तो आप सोचोगे कि हम तो नहीं भर पाएंगे, अब क्यों देखें Vacancy. तो Vacancy एक बार देखिएगा जरूर कि एज में क्या एक्स्ट्रा छूट दे रहा है कि नहीं दे रहा है, इस चीज को समझना जरूरी है, ठीक है। अब अप्लाई करने में रेलवे मांगती है पाँच सौ रुपया जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस से, और एस सी एस टी और महिलाओं से ढाई सौ रुपया मांगती है, लेकिन पैसा बाद में वापस भी हो जाता है। जब आप यदि एग्जाम में बैठोगे तो आपका पेमेंट रिफंड हो जाता है। तो काफी बढ़िया बात है रेलवे का। अप्लाई डेट की बात करेंगे दोस्तों तो जहां तक मुझे लगता है कि जनवरी या फरवरी तक, ठीक है, पक्का Vacancy आएगा आपका। जनवरी फरवरी में मुझे लगता है कि जनवरी मंथ में ही Vacancy आपका देगा, क्योंकि रेलवे में दोस्तों लोको पायलट की बहुत ज़्यादा कमी हो चुकी अभी आए दिन न्यूज़ में आप देखते ही होंगे कि रेलवे में इतना Vacancy ज़रूरत है, यहाँ पर ये ड्राइवर की कमी है, तो लोको पायलट और एएलपी असिस्टेंट लोको पायलट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। तो रेलवे सबसे पहले इसी को निकाल रहा है। इसके बाद रेलवे में सुरक्षा को लेकर भी बहुत ज़्यादा यहाँ पर ज़रूरत है, जो कि आरपीएफ का है, तो आरपीएफ की भी Vacancy आएगी, उस पर अलग से हम वीडियो बना देंगे। इस पर योग्यता मांगेगा दोस्तों टेंथ के साथ साथ आईटीआई, ठीक है, टेंथ के साथ साथ आईटीआई है तो आप तैयार रहिए फॉर्म को भरने के लिए। साथ में यदि आपने ट्वेल्थ के बाद डिप्लोमा भी किया है, जैसे कि पॉलिटेक्निक किया है, बीटेक किया है, इंजीनियरिंग किया है, तो भी आप इसके लिए एलिजिबल होंगे, फॉर्म को भर पाइएगा, ठीक है। तो काफी बढ़िया Vacancy है। फिलहाल इन दोनों के लिए आप फॉर्म भरिए, तैयारी कीजिए। ये ये वाला भी Vacancy बहुत जल्द आपको देखने को मिलेगा, तो एकदम कस के, कमर कस के तैयारी में लग जाइए, Vacancy बहुत जल्द आपको देखने को मिलेगा। फिलहाल इन दोनों के लिए यदि आप एलिजिबल हो तो फॉर्म को जरूर से जरूर भरना, ठीक है। और अभी तक यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए, हर प्रकार का अपडेट नोटिफिकेशन आपको यहाँ पर देते रहते हैं। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद।